नमस्कार, Arunachal Samachar में आपका स्वागत है। मैं हूं यरमता सिंह आंगू। आइए बुलेटिन में सबसे पहले देखते हैं मुख्य समाचार। राज्यपाल डॉक्टर बी डी मिश्रा ने मुख्यमंत्री पेमा खांडू और स्वास्थ्य मंत्री Aalo Libang के साथ मिलकर राज्य में कोरोना महामारी की स्थिति की समीक्षा की। बैठक में राज्यपाल ने अरुणाचल में कोरोना के बढ़ते मामलों पर जताई गंभीर चिंता। कोरोना के फैलाव को रोकने के लिए तत्काल उचित कदम उठाने की जरूरत पर दिया जोर। देश में लगातार चौथे दिन तीन लाख से अधिक कोरोना मरीज हुए स्वस्थ। पिछले 24 घंटों में देश भर में कोरोना संक्रमण के तीन लाख बयासी हजार से अधिक नए मामले आए सामने। अरुणाचल में रिकॉर्ड दो सौ चौंतीस नए मामले और एक सौ अड़तीस रोगी हुए स्वस्थ। पश्चिम बंगाल में तृणमूल कांग्रेस प्रमुख ममता बनर्जी ने लगातार तीसरी बार ली राज्य के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ। राज्यपाल जगदीप धनखड़ ने कोविड नियमों का पालन करते हुए कोलकाता के राजभवन में आयोजित समारोह में दिलाई पद और गोपनीयता की शपथ। राज्यपाल डॉक्टर बी डी मिश्रा ने आज मुख्यमंत्री पेमा खांडू और स्वास्थ्य मंत्री Aalo Libang के साथ मिलकर राज्य में कोरोना महामारी की स्थिति की समीक्षा की। राजभवन में हुई इस समीक्षा बैठक में राज्यपाल ने अरुणाचल में कोरोना के बढ़ते मामलों पर गंभीर चिंता जताई। राज्यपाल ने कहा कि कोरोना महामारी इस सदी में मानवता के सामने सबसे बड़ी चुनौती है। उन्होंने कोरोना के फैलाव को रोकने के लिए तत्काल उचित कदम उठाने की जरूरत पर जोर दिया। राज्यपाल ने महामारी की चुनौतियों से निपटने के लिए स्वास्थ्य क्षेत्र के आधारभूत ढांचे को मजबूत बनाने का सुझाव दिया। उन्होंने ये भी कहा कि कोरोना के खतरे से निपटने के लिए हर नागरिक को सतर्क और जागरूक रहना पड़ेगा। राज्यपाल ने वैक्सीन की आपूर्ति, ऑक्सीजन के इंतजाम और अन्य मेडिकल जरूरतों के मद्देनजर सभी हितधारकों के बीच समन्वय कायम करने के लिए एक नोडल ऑफिसर नियुक्त करने का प्रस्ताव दिया। उन्होंने कहा कि कोरोना से मुकाबले के लिए किए जा रहे फैसलों से जिला उपायुक्तों, पुलिस अधीक्षकों और जिला मेडिकल अधिकारियों को प्रतिदिन अवगत कराते रहने की जरूरत है। राज्यपाल ने ईस्टर्न आर्मी कमांडर के फिर से सुनिए आप, राज्यपाल ने ईस्टर्न आर्मी कमांड के commander lieutenant general Anil Chauhan से आग्रह किया कि मेडिकल इमरजेंसी होने पर वो Arunachal Pradesh को ऑक्सीजन सहित अन्य जरूरी मेडिकल सहायता प्रदान करने में मदद करें। आर्मी कमांडर ने राज्यपाल को हर संभव मदद का आश्वासन दिया। इस बैठक में मुख्यमंत्री पेमा खांडू ने बताया कि आठ ऑक्सीजन प्लांट लगाए जा चुके हैं और ग्यारह अन्य प्लांट लगाने की तैयारी चल रही है ताकि भविष्य में ऑक्सीजन की जरूरत को पूरा किया जा सके।
Itanagar राजधानी क्षेत्र में कोरोना के बढ़ते मामलों के मद्देनजर जिला उपायुक्त Talo Potom की अध्यक्षता में आज जिला आपदा प्रबंधन अधिकार प्राधिकरण DDMA की बैठक हुई, जिसमें विधायक Techi Kaso, mayor Tame Phassang और डिप्टी मेयर एवं अन्य अधिकारियों ने हिस्सा लिया। इस बैठक के बारे में पत्रकारों से बातचीत में जिला उपायुक्त Talo Potom ने कहा कि जनप्रतिनिधियों ने आश्वस्त किया है कि वे कोरोना से मुकाबले में प्रशासन का हर संभव सहयोग करेंगे। जिला उपायुक्त ने कहा कि जिले में कंटेनमेंट जोन बनाने में निर्वाचित नेताओं के सहयोग की जरूरत है।
बातचीत करेगा, चर्चा करेगा और उसका बाद हम लोग नेक्स्ट कोर्स ऑफ एक्शन को हम लोग, अ, लेने लेगा। तो जो भी लेगा हम लोग सबका सहमति से काम करना चाहता है। इस और हमारा यहाँ कैपिटल में जो लोग रहते हैं और कैपिटल में जो लोग बाहर से आके इलाज लेने के लिए आ रहा है, हमारा यहाँ का जो सुविधा है वो पूरा, आ, ये होना चाहिए, रिसोर्स जो है वो पूरा, पूरा उसको सेटिस्फाई करना चाहिए। उसके लिए हम लोग काम कर रहा है। और लास्ट टाइम तो हमारा सिर्फ 40 बेड ऑक्सीजन बेड था, इतना था। अभी हमारा 164 प्लस 42 बेड कल टू तक, कल, कल शाम तक हो जाएगा। तो हम तैयार हैं। हमारा जो पब्लिक है उन लोगों को भी आप लोग का थ्रू, थ्रू में हम लोग का अपना जो तैयारी है उसको बताता है। और।
देश में COVID-19 की रोकथाम के लिए टीकाकरण अभियान निरंतर तेज हो रहा है और अब तक 16 करोड़ 4 लाख से अधिक कोविड वैक्सीन की डोज दी जा चुकी है। इनमें 3 करोड़ 4 लाख से अधिक लोग ऐसे हैं जिन्हें वैक्सीन की दोनों डोज दी जा चुकी है। कोविड टीकाकरण के तीसरे चरण के तहत 18 से 44 साल के आयु वर्ग में छह लाख बासठ हजार से अधिक लोगों को वैक्सीन की पहली डोज दी गई है। देश भर में पिछले 24 घंटों में कोरोना संक्रमण के 3,82,000 से अधिक नए मामले सामने आए और 3,38,000 लोग इस महामारी से स्वस्थ हुए। इस दौरान कोविड से 3,780 लोगों की मौत हुई। देश भर में कोरोना के सक्रिय मामलों की संख्या 34,87,000 से अधिक है और मंगलवार को 15,41,000 से अधिक नमूनों की जांच की गई। Arunachal Pradesh में मंगलवार को कोविड के रिकॉर्ड 234 नए मामले सामने आए और सर्वाधिक 138 रोगी स्वस्थ हुए। राज्य में कोविड के सक्रिय मामलों की संख्या बढ़कर 1,632 हो गई है और रिकवरी दर घटकर इक्यानवे दशमलव नौ एक नौ प्रतिशत रह गई है। पिछले 24 घंटे में राज्य भर से कोविड जांच के लिए 3,827 सैंपल एकत्र किए गए। प्रदेश में कोरोना के आए नए मामलों में Itanagar राजधानी क्षेत्र से सबसे अधिक 65, LowerDibangValley से 26, अंजाव से 23, लोअर सुबनसिरी से 19, पापुमपारे से 18, ईस्ट सियांग से चौदह, नमसाई से बारह, चांगलांग और वेस्ट कामेंग से नौ नौ, अपर सियांग और लोहित से सात सात, तवांग से छः, तिराप से पाँच, दिबांग वैली से चार, वेस्ट सियांग, अपर सुबनसिरी और सियांग से दो दो तथा लेपारादा, पाक्के केसांग, लोअर सियांग और कामले जिले से एक एक मामले शामिल हैं। जबकि स्वस्थ हुए रोगियों में Itanagar राजधानी क्षेत्र से सबसे अधिक उनतालीस, लोअर दिबांग वैली से अड़तीस, ईस्ट सियांग से सोलह, लोअर सुबनसिरी, तवांग और चांगलांग से छः छः, पापुमपारे और वेस्ट कामेंग से पाँच पाँच, वेस्ट सियांग और नमसाई से चार चार, लोहित और लोअर सियांग से तीन तीन, कुरुंग कुमे, अपर सुबनसिरी और ईस्ट कामेंग से एक एक रोगी शामिल है। स्वास्थ्य निदेशालय से प्राप्त सूचना के अनुसार Itanagar के चिंपू में स्थित डेडिकेटेड कोविड अस्पताल में 48, स्टेट क्वारंटीन फैसिलिटी लेखी में 314, पापुमपारे जिले के dedicated Covid health centre Midpu में 10, डेडिकेटेड कोविड अस्पताल पासीघाट में 34 और डिस्ट्रिक्ट कोविड हेल्थ सेंटर्स में चार सौ इकसठ बेड्स उपलब्ध है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में हुई केंद्रीय कैबिनेट की बैठक में राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा कानून एनएफएसए के सभी लाभार्थियों को इस साल मई और जून के महीनों में अतिरिक्त राशन दिए जाने को मंजूरी दी गई है। कैबिनेट के इस फैसले से प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना के तीसरे चरण के तहत एनएफएसए के लाभार्थियों को दो महीने का मुफ्त राशन दिया जाएगा। इससे करीब 80 करोड़ लोग लाभान्वित होंगे और डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर के तहत आने वाले लाभार्थियों को भी इसका फायदा मिलेगा। गेहूं अथवा चावल के संदर्भ में राज्य का आवंटन एनएफएसए के तहत मौजूदा आवंटन अनुपात के आधार पर तय होगा। इसके तहत 80 लाख मीट्रिक टन अनाज वितरित किया जाएगा। इस योजना पर करीब 25,333 करोड़ रुपए की लागत आएगी। कैबिनेट के इस फैसले से कोरोना के कारण गरीबों के सामने आने वाले आर्थिक व्यवधान दूर होंगे। पश्चिम बंगाल में तृणमूल कांग्रेस प्रमुख ममता बनर्जी ने आज लगातार तीसरी बार राज्य के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली। राज्यपाल जगदीप धनखड़ ने कोविड नियमों का पालन करते हुए उन्हें कोलकाता के राजभवन में आयोजित एक सादे समारोह में पद और गोपनीयता की शपथ दिलाई। नवनिर्वाचित विधायकों का शपथ ग्रहण गुरुवार और शुक्रवार को दो चरणों में विधानसभा भवन में होगा।
যে বিধি দ্বারা স্থাপিত।
আমি।
আমি মমতা ব্যানার্জি ঈশ্বরের নামে শপথ করিতেছি যে বিধি দ্বারা স্থাপিত ভারতের সংবিধানের প্রতি আমি অকৃত্রিম নিষ্ঠা ও আনুগত্য পোষণ করিব। আমি ভারতের সার্বভৌমত্ব ও অখণ্ডতা রক্ষা করিব। পশ্চিমবঙ্গ রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী রূপে আমার কর্তব্যসমূহ নিষ্ঠাপূর্বক এবং বিবেকসম্মতভাবে নির্বাহ করিব এবং ভয় বা পক্ষপাত, প্রীতি বা বিদ্বেষ রহিত হইয়া সকল শ্রেণীর জনগণের প্রতি সংবিধান ও বিধি অনুসারে ন্যায়াচরণ করিব।
আমি।
আমি মমতা ব্যানার্জি ঈশ্বরের নামে শপথ করিতেছি যে পশ্চিমবঙ্গ রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী রূপে যে কোনো বিষয়ে যাহা আমার বিবেচনার জন্য আনীত হইবে বা আমি জ্ঞাত হইব, তাহা মুখ্যমন্ত্রী রূপে আমার কর্তব্যসমূহের যথাযথ নির্বাহের জন্য যেরূপ আবশ্যক হইতে পারে তদতিরেকে।
वेस्ट सियांग जिले के एडीसी और कोरोना से निपटने के लिए नियुक्त किए गए नोडल ऑफिसर ली बागरा ने स्थानीय गैस एजेंसियों को निर्देश दिया है कि वे उपभोक्ताओं के घर जाकर एलपीजी सिलेंडर की डिलीवरी करें ताकि एजेंसी के परिसर में लंबी लंबी कतारें न लगे। उन्होंने कहा कि एजेंसियों में भीड़ इकट्ठा होने से कोविड एसओपी का उल्लंघन होता है और इससे कोरोना के मामले बढ़ने का खतरा है। एडीसी ने लोगों से मास्क लगाने और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करने का भी आग्रह किया। भारतीय आयुर्विज्ञान अनुसंधान परिषद आईसीएमआर ने महामारी के दूसरे चरण में कोविड जांच के लिए परामर्श जारी किया है। आईसीएमआर ने कहा है कि मौजूदा समय में संक्रमण के मामले अधिक होने के कारण जांच प्रयोगशालाओं पर काफी दबाव है और जांचकर्मी भी कोरोना संक्रमित हो रहे हैं। इसे देखते हुए आरटीपीसीआर जांच के विवेकपूर्ण उपयोग और साथ ही सभी नागरिकों तक ये जांच सुविधा उपलब्ध कराने की जरूरत है। परिषद ने कहा है कि रैपिड एंटीजन टेस्ट अथवा आरटीपीसीआर जांच में एक बार पॉजिटिव घोषित हो चुके व्यक्ति को अस्पताल से छुट्टी देते समय दोबारा ये जांच कराने की जरूरत नहीं है। एक राज्य से दूसरे राज्य में गए स्वस्थ व्यक्ति का आरटीपीसीआर जांच कराना भी पूरी तरह बंद किया जाना चाहिए ताकि प्रयोगशालाओं पर दबाव कम हो। परिषद ने कहा है कि संक्रमण फैलने से रोकने के लिए जरूरी है कि कोरोना के लक्षण वाले लोग गैर जरूरी और दूसरे राज्यों की यात्रा न करें। परिषद ने यह भी कहा है कि सभी सरकारी और निजी स्वास्थ्य केंद्रों में रैपिड एंटीजन टेस्ट की अनुमति दी जानी चाहिए और इस जांच के लिए शहरों तथा गांव में विशेष बूथ लगाए जाने चाहिए। Itanagar राजधानी क्षेत्र के पुलिस अधीक्षक जिमी चिराम ने आज शहर के Ganga market इलाके में ट्रैफिक नियमों के पालन का जायजा लिया। उन्होंने इलाके में गाड़ियों की बेतरतीब पार्किंग देख नाराजगी जाहिर की और लोगों से आग्रह किया कि वे सड़क पर अपनी गाड़ियां नियम के मुताबिक खड़ी करें। उन्होंने ट्रैफिक नियमों का उल्लंघन करने वालों पर कानूनी कार्रवाई करने की बात कही।
Ganga market हो गया, आकाशदीप हो गया और टिल आरके मिशन पॉइंट जो है वहाँ पे ऑल्दो हमारा एक साइड में टू लेन है, टोटल फोर लेन है, लेकिन ऑलमोस्ट एक लेन पार्किंग में चला जाता है। तो we are just trying this, एक सिंपल सा कॉन्सेप्ट है आपका पैरेलल पार्किंग। तो हम कोशिश कर रहे हैं कि सब यहाँ इस स्ट्रेच में पैरेलल पार्क करें अपने गाड़ी। पैरेलल पार्किंग मतलब आप जो आपका जो गाड़ी है वो उसका डायरेक्शन जो है वो रोड पे ही रहेगा, रोड में आप डायगोनल नहीं होंगे और आपका एटलीस्ट टू व्हील्स जो है वो आउटसाइड वाइट लाइन है उससे बाहर होगा और स्पेस अवेलेबल हो तो आपका पूरा गाड़ी जो है साइड में जो लेफ्ट साइड में जो वाइट लाइन है उससे बाहर होना चाहिए। तो यही हम कोशिश कर रहे हैं। इवन जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट है जैसे ऑटोज हो गया हमारा।
अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान एम्स नई दिल्ली के निदेशक डॉक्टर रणदीप गुलेरिया ने कहा है कि कोरोना मरीजों को इस बीमारी के शुरुआती चरण में स्टेरॉइड का सेवन नहीं करना चाहिए, इससे मरीज की हालत बिगड़ सकती है। उन्होंने कहा कि यदि किसी व्यक्ति में कोरोना के हल्के लक्षण हैं और ऐसे में वो यदि शुरुआती पाँच दिनों में स्टेरॉइड का सेवन करता है तो उसे काफ़ी नुकसान हो सकता है।
हम ये देखते हैं अपने हॉस्पिटल में कि कई पेशेंट्स ऐसे हैं जो अर्ली स्टेज में स्टीरॉइड्स ले लेते हैं और ये समझना ज़रूरी है कि जो अर्ली स्टेज में आप स्टीरॉइड्स लोगे तो वायरस की रेप्लिकेशन को और बढ़ावा मिलेगा और कई दफ़ा जो माइल्ड केसेस हैं उनको सिवियर वायरल नमोनिया हो जाता है, लंग्स में एकदम वायरस फैल जाता है क्योंकि बड़े हाई डोज स्टीरॉइड्स उनको डे वन से मिल जाते हैं। तो मैं सब लोगों को यही कहना चाहूँगा कि स्टीरॉइड्स मॉडरेट इलनेस के लिए ही है। माइल्ड इलनेस में जब आप होम आइसोलेशन पे हैं, सैचुरेशन आपकी मेंटेन्ड है, अर्ली स्टेज में जो, जो हम कहते हैं कि फर्स्ट फाइव डेज में स्टीरॉइड्स का कोई रोल नहीं है, it can actually be again harmful.
LowerDibangValley जिले के उपायुक्त के एन दामो ने आज जिले में लगाए गए दस दिनों के लॉकडाउन की समीक्षा की। इस बैठक में जिला मेडिकल अधिकारी एवं वरिष्ठ डॉक्टर ने भी हिस्सा लिया। जिला उपायुक्त ने कहा कि कोरोना के मामले बढ़ने के बाद लगाए गए लॉकडाउन का आज एक सप्ताह बीत चुका है और इसका सकारात्मक असर दिख रहा है। उन्होंने कहा कि हर वर्ग के लोग लॉकडाउन को सफल बनाने में अपना सहयोग दे रहे हैं। उपायुक्त ने कहा कि लॉकडाउन की अवधि बढ़ाने को लेकर जिला स्टीयरिंग कमेटी विचार करेगी।
लॉकडाउन करके आज एक हफ्ता हो चुका है। ट्वेंटी नाइन्थ अप्रैल से लॉकडाउन इम्पोज हुआ। ट्वेंटी नाइन से आज तक हमारे जो पुलिस फोर्स है वो बहुत ही बेहतरीन काम कर रहा है। दिन रात लगे हुए हैं पब्लिक को मोबिलाइज करने में, पब्लिक का मूवमेंट को रिस्ट्रिक्ट करने में, और बाकी जितने भी जो लॉ एंड ऑर्डर रिलेटेड है उसको बेखूफी से इन लोग निभा रहा है। ट्रैफिक को बिल्कुल कंट्रोल कर रहा है, मूवमेंट को कंट्रोल कर रहा है, बहुत अच्छा हो रहा है। और कम्युनिटी के तरफ से भी समाज के हर वर्ग के लोग इसको बढ़ चढ़ के सब लोग हिस्सा ले रहा है और इसको सपोर्ट कर रहा है।
और बहुत बढ़िया ढंग से लॉकडाउन हो रहा है। कुछ कुछ बीच में हैं छुटपुट जो बेचारा वो लोग घर में बैठ बैठ के ज़्यादा फ्रस्ट्रेशन हो जाता होगा, डिप्रेशन होता होगा, जिसका बहुत ज़्यादा घूमने फिरने का आदत है। इन लोगों को कंट्रोल करने में हमारा पुलिस को काफ़ी मेहनत करना पड़ रहा है, लेकिन बहुत सक्सेसफुली कंट्रोल कर रहा है। लॉकडाउन को एक्सटेंशन करने का अभी तक कोई फिर फैसला नहीं हुआ है। इसके लिए कल एक फिर हमारा डिस्ट्रिक्ट लेवल स्टीयरिंग कमेटी एक बनाया हुआ है, जो हमारा जो एपेक्स डिस्ट्रिक्ट के जो कोविड मैनेजमेंट सिस्टम है उसका एपेक्स बॉडी है। तो कल हम लोग मीटिंग करेंगे, एक हफ्ता का जो सिचुएशन था उसका हम लोग का इसका रिव्यू करेंगे, फिर आगे का कैसे रणनीति तय करना है कल हम लोग स्टीयरिंग कमेटी मीटिंग बैठ के करेंगे। और लॉकडाउन लगाने के बाद केसेस काफ़ी नीचे आया, कर, करीब 50% इसका नीचे आया है, लेकिन लॉकडाउन से ये पूरा ये समाधान नहीं है। लॉकडाउन में हम लोग जो है एसओपी बहुत बेहतरीन ढंग से हम लोग मेंटेन करके बैठा। लॉकडाउन ख़त्म होने के बाद फिर आदमी जो है केयरलेस हो जाएगा, लापरवाही हो जाएगा, एसओपी को फॉलो नहीं करेंगे और वैक्सीनेशन को लेते नहीं रहेंगे, तो ये 10 दिन में जितना भी केसेस कम हो रहा है कि को कम हुआ है, वो आगे चल के फिर इसका फ़ायदा नहीं होगा। इसलिए लॉकडाउन के बाद भी हम लोग बहुत केयरफुल होना पड़ेगा।
केंद्रीय सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय ने Arunachal Pradesh में चार राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजनाओं के लिए वित्तीय मंजूरी दे दी है। इन परियोजनाओं में एनएच चार एक पाँच यानी 415 पर Itanagar से बंदरदेवा तक फोर लेन बनाने के लिए चार सौ सैंतीस दशमलव छह करोड़ रुपए और होलोंगी से Itanagar तक राजमार्ग को बेहतर बनाने के लिए बाईस दशमलव पाँच करोड़ रुपए की मंजूरी भी शामिल है। पेश है इन परियोजनाओं का ब्यौरा देता हुआ एक ग्राफिक वीडियो। साल 2015 में पद्मश्री से सम्मानित थेक्से रिनपोचे ने मंगलवार को तवांग के केडीएस जिला अस्पताल के वैक्सीनेशन सेंटर में कोविड वैक्सीन की दूसरी खुराक ली। उन्होंने लोगों से भी कोरोना का टीका लगवाने की अपील की। Arunachal Samachar के आज के अंक में इतना ही। जाने से पहले आप सभी से अनुरोध है कि COVID-19 के दिशा निर्देशों का पालन करें, हमेशा मास्क लगाएं, बार-बार हाथ धोएं और सोशल डिस्टेंसिंग के नियमों को मानें। कोरोना महामारी से बचाव के लिए आपका वैक्सीन लगवाना भी जरूरी है। अगर आप वैक्सीन लगवाने के पात्र हैं तो जरूर लगवाएं। हम कल फिर हाजिर होंगे अरुणाचल और देश दुनिया की खबरों के साथ। चलते चलते आपको बता दें, आप Arunachal Samachar हमारे YouTube channel DD News Arunachal पर भी देख सकते हैं। देखते रहिए अरुण प्रभा। नमस्कार।